Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Myself Rajat Singh guys. SSC JE 2023 के एग्जामिनेशन करीब हैं और SSC JE 2023 को लेके कुछ सवाल बच्चों के दिमाग में आ रहे होंगे और जो जनरली बच्चे पूछते रहते हैं, मैंने सोचा कि एक पर्टिकुलर वीडियो के माध्यम से आपको ये सारे सवालों के जवाब मैं यहाँ पे दे पाऊँ। यहाँ पे कुछ सवाल जो हैं उनमें से जो कुछ मुख्य सवाल हैं जो अक्सर करके पूछे जाते हैं उनको मैं यहाँ पे लेता हूँ वन बाय वन करके, जिसमें पहला सवाल ये है कि तैयारी शुरू कैसे करें। जो बिगिनर्स हैं, जिनको अभी तैयारी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, उनको ये नहीं पता चलता है कि मटेरियल कैसे सेलेक्ट करें, कहाँ से पढ़ें, कौन-कौन से क्वेश्चंस लगाएं, उन सारे सवालों के जवाब मैं आपको देने वाला हूँ। देखिए, तैयारी शुरू करने का सबसे बेहतरीन तरीका है किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, स्पेशली SSC JE के लिए। अगर आपकी ब्रांच फॉर एग्जाम्पल सिविल है, कोई भी ब्रांच हो सकती है आपकी, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, अपने ब्रांच के अपने उस स्ट्रॉन्ग पॉइंट को ढूंढ लीजिए या फिर अपने स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को ढूंढिए। जैसे फॉर एग्जांपल किसी को सर्वेइंग बहुत अच्छी लगती है, सर्वेइंग के क्वेश्चंस उससे आसानी से हो जाते हैं, सर्वेइंग पढ़ने में मजा आता है, तो उस सर्वे का वेटेज चेक करो कि उस एग्जामिनेशन में कितना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे सर्वे की बात करूं, ठीक, तो सर्वे की बात करूं SSC JE एग्जामिनेशन की, तो SSC JE में लगभग लगभग कभी कभी छः नंबर की, कभी कभी आठ नंबर की, छः से आठ नंबर का वेरिएशन आपको दिखाई देता है आउट ऑफ हंड्रेड। टेक्निकल के हंड्रेड क्वेश्चन में से छः से आठ क्वेश्चन आपको सर्वेइंग के दिखाई देते हैं। अब कोई स्टूडेंट सर्वे समझ गया कि सर्वे उसे अच्छी लगती है और सर्वे से शुरुआत कर सकता है, वो बिल्कुल कर सकता है हंड्रेड परसेंट। कैसे शुरुआत करनी है आपको, तो देखिए सेमेस्टर एग्जामिनेशन में या फिर कॉलेज में आपने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी होंगी जिसमें से एक सब्जेक्ट सर्वे भी रहा होगा। अब इस सर्वे में कॉलेज में जो जो पढ़ा है उसमें से कॉमन पोर्शन देखिए, आपने कंपास पढ़ा, आपने थोड़े लाइट के बारे में पढ़ा, आपने प्लेन टेबल के बारे में पढ़ा, तो उन थ्योरी के नोट्स को पढ़ने के बाद आप सीधे सीधे क्या करना स्टार्ट करो, पीवाईक्यू, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना स्टार्ट कीजिए। जैसे ही आप गाइस पीवाईक्यू सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हो, इस पीवाईक्यू में से आपको कॉन्फिडेंस आने लगता है, आपको ये लगता है कि यार इस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में से 20 क्वेश्चन मैंने लगाए, 20 में से तो मुझसे 10 क्वेश्चन ऐसे ही हो गए, बस केवल अपने बुक्स को या फिर अपने कॉलेज के मटेरियल को पढ़ा। तो जैसे ही आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होना स्टार्ट होता है, आपको सब्जेक्ट पढ़ने में और इंटरेस्ट आता है और आपको लगता है कि इस एग्जामिनेशन को आप क्रैक कर सकते हो। इस तरीके से होती है आपकी प्रिपरेशन की शुरुआत। इस तरीके से शुरुआत करना है, तीन से चार सब्जेक्ट को टारगेट करना है और उन तीन से चार सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग करना है। अगर आप कॉलेज लेवल पे हो, अभी प्रिपरेशन की जस्ट शुरुआत कर रहे हो। हाँ, आगे क्या करना होगा, बाकी सब्जेक्ट कैसे स्ट्रॉन्ग करने हैं सिलेक्शन के लिए, वो मैं इस वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। दूसरा, क्वेश्चन कहाँ से प्रैक्टिस करें। क्वेश्चन के लिए देखो, सबसे पहला सबसे पहला स्टेप होता है पीवाईक्यू, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। इसकी तमाम किताबें आती हैं जिसमें प्रीवियस ईयर के सेलेक्टेड क्वेश्चंस अवेलेबल होते हैं। अड्डा की भी एक बुक है जिसमें प्रोफेशनल नॉलेज, उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और कुछ नए क्वेश्चंस भी अवेलेबल हैं। बहुत सारे एग्जामिनेशन के लिए आपको पीवाईक्यूज अलग अलग नहीं लगानी है, केवल SSC JE का टारगेट करना है। पीवाईक्यू SSC JE का टारगेट करेंगे, उसके क्वेश्चंस आप लगाइए।
पीवाईक्यू होने के बाद आपको कुछ स्टैंडर्ड किताबें रखनी है, जैसे कि सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच है आपकी तो आर अगोर आती है, है ना, अगोर, खुर्मी, ये दो किताबें जो हैं बहुत अच्छी हैं, है ना। आर अगोर जो आती है वो बहुत अच्छी किताब है, उसमें क्वेश्चंस का कलेक्शन बहुत ज़्यादा है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे मिलेंगे आपको जो रिलेवेंट नहीं होंगे, लेकिन ओवरऑल किताब मैं उसको अच्छी कहूँगा। मोटी किताब है, थोड़ी सी क्वेश्चंस ज़्यादा हैं उसमें, उसके बाद कोई दूसरी किताब खरीदने की आपको नीड नहीं होगी। तो आर अगोर एक अच्छी किताब है। पीवाईक्यू पहले सॉल्व करने के बाद, अभी स्टार्टिंग में नहीं, पहले पीवाईक्यू आपने लगाया, उसके बाद आप किसी भी स्टैंडर्ड किताब को जिसमें एमसीक्यू खूब सारे भर के हों उसको आपको सॉल्व करना है, लेकिन पहला स्टेप पीवाईक्यू है, ये बात याद रखिएगा। क्वेश्चन कहाँ से लगा इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए आपको, केवल दो क्रिस्टल क्लियर दिमाग में रखना। सिविल ब्रांच है, पीवाईक्यू लगाइए, एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए आपके पास स्टैंडर्ड बुक खुर्मी और आर अगोर दो किताबें हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर नॉन टेक्निकल आपका वीक है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि यार कॉलेज में आप टेक्निकल सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ते होगे, नॉन टेक्निकल पे आपका ध्यान नहीं जाता है। नॉन टेक्निकल देखो यार, एक दिन में इंप्रूव होने वाली चीज़ नहीं है, इसको आपको डेली हैबिट में लाना पड़ेगा। करंट अफेयर के लिए आपको यूट्यूब पे सेशन चलता है डेली, डेली देखो बस करंट अफेयर का सेशन, आपको वहीं से स्ट्रांग हो जाएगी आपकी करंट अफेयर। करंट अफेयर के लगभग आठ से पंद्रह क्वेश्चन तक आते हैं एग्जामिनेशन में। जो नॉन टेक में पचास पोर्शन रहता है जीके जीएस वाला, उसमें लगभग लगभग दस से पंद्रह क्वेश्चन तक आ जाते हैं करंट अफेयर के। स्टैटिक जीके आपको पढ़नी पड़ेगी, इसके लिए प्रॉपर शेड्यूल मेंटेन करके कुछ किताबें हैं, उस किताबों को फॉलो करना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे दिशा पब्लिकेशन की फॉलो करते हैं, अरिहंत पब्लिकेशन की फॉलो करते हैं। आप किसी भी एक किताब को फॉलो करेंगे, वहां से आपका ये पोर्शन स्ट्रांग होता जाएगा। हाँ, लेकिन ये सारा कुछ, ये सारा कुछ नॉन टेक्निकल का पोर्शन जिसमें रीजनिंग भी आपको अच्छे से सॉल्व करनी है, ये रीजनिंग भी बहुत सारे बच्चों की वीक होती है इंजीनियरिंग करने के बावजूद भी, लेकिन कोई बात नहीं यार, रीजनिंग वीक है लेकिन हमेशा वीक नहीं रहेगी। यहाँ पे बस प्रैक्टिस की नीड है आपको, ठीक। प्रॉपर प्रैक्टिस करते रहेंगे आपको वन बाय वन आपको स्ट्रांग हो जाएगी। और ये चूंकि रीजनिंग का वेटेज 50 क्वेश्चन का होता है, 200 में से 50 क्वेश्चन प्री में आते हैं आपके रीजनिंग के, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन बोलूंगा मैं इसको। इसको इंप्रूव करने का तरीका है क्वेश्चन की प्रैक्टिस, केवल क्वेश्चन की प्रैक्टिस और कुछ नहीं। क्वेश्चन कहीं से भी मिले, किसी भी एग्जामिनेशन का हो, बस प्रैक्टिस कीजिए। मैं आप सभी को लास्ट में बस इतना बोलूंगा कि जितने भी बच्चे यहाँ पे प्रिपरेशन करने वाले हैं, इन सभी चीज़ों को वन बाय वन करके फॉलो कीजिए, एक एक स्टेप। और हाँ, आपको लगता है कि नहीं सर मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं अलग अलग मटेरियल को जमा करूं, अलग अलग जगहों से किताबें खरीदूं और पढ़ूं, उसके लिए आपको मैं इतना ही बोलूँगा कि आप सभी एस्पिरेंट के लिए एक प्रॉपर बैच भी है engineers adda पे। अगर आपको कुछ नहीं करना, आपको केवल क्लासेस अटेंड करनी है, नोट्स बनाने हैं, वहां से पढ़ना है, तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। बेसिक से बिल्कुल पढ़ाया जाता है एडवांस लेवल तक इसमें, और रिकॉर्डेड वीडियो मिलते रहेंगे हर लाइव क्लास की। जो भी लाइव क्लास आप अटेंड करोगे क्लासेस में, उनकी सभी की रिकॉर्डिंग मिलती रहेगी। और डिस्काउंट कोड ये है यहाँ पे, इसको यूज़ करके आप मिनिमम प्राइस में इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो और मात्र तेईस सौ रुपये में आपको मिल जाएगा गाइज, तेईस सौ से चौबीस सौ रुपये में मिल जाएगा जब आप डिस्काउंट कूपन कोड ये यूज़ करोगे अड्डा 247 के एप्लीकेशन पे। ज्वाइन करना बड़ा सिंपल है, अड्डा 247 का एप्लीकेशन डाउनलोड करो, अपने ईमेल एड्रेस से लॉगिन करो और सर्च करो SSC JE. ये फाउंडेशन बैच जो है 9 जून से स्टार्ट हो रहा है गाइज, 9 जून से इसकी स्टार्ट डेट है। यहाँ फोटो लगी होगी, आपको दिखाई दे जाएगी। और यहाँ पे सिविल इंजीनियर्स के लिए ये बैच है, इसी तरीके से बाकी ब्रांचेस के लिए भी अवेलेबल है। फटाफट जाइए, पेमेंट करने से पहले याद रखिएगा इस कूपन कोड को अप्लाई करेंगे तभी इसकी प्राइस कम होगी, डिस्काउंटेड प्राइस में मिलेगा। फटाफट जाइए और ज्वाइन करके अपनी स्टडी को स्टार्ट करेगा। Thank you so much, bye bye, take care. मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning.